हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है topic number 1.4, chapter number 1, first year physics. ये है जी errors and uncertainties. ये क्या चीज़ होती है? एरर का मतलब होता है जी गलती, सीधी सी चीज़ है गलती। गलती का मतलब क्या होता है कि अगर कोई चीज़ एक स्पेसिफिक लेवल से ऊपर या नीचे हो जाए तो उसमें जो डिफरेंस आता है हम उसे गलती बोलते हैं। जो काम सही होना हो वो ना हो और उसकी जगह कुछ और हो जाए, हम इसे बोलते हैं गलती। अब ये गलती वो वाली गलती नहीं है दिल गलती कर बैठा है, ये वो वाली गलती नहीं है, ये वो गलती है जो मैं करूँगा, आप करोगे, लेकिन ये दिल नहीं करेगा, क्योंकि दिल का काम तो है खून को सप्लाई करना। ये गलती दिमाग की वजह से भी हो सकती है। कैसे? अब इसके अंदर क्या है, आपका इंस्ट्रूमेंट भी गलती कर सकता है। अब ये जो चीज़ है, इस गलती को आज हमने पढ़ना है, ये गलती समझते हैं ये क्यों होती है। दूसरी चीज़ है uncertainties. Uncertainty का मतलब क्या होता है? गैर यकीनी, और सर्टेनिटी का मतलब है यकीनी। जैसे कि मैं कह देता हूँ देयर इज़ 60% चांस कि आज बारिश होगी, ये चांस है। अब ये सर्टन तब होता अगर मैं कहता 100% चांस है कि बारिश होगी, तो इसका मतलब है यकीनी। गैर यकीनीपन इसमें कितना है? 40%, और यकीनीपन कितना है? 60%। अब ये गैर यकीनी और यकीनी इसके अंदर क्या है? जैसे कि आप में से कोई बंदा है, उसने ना ये इतनी बड़ी एक लेंथ को मेजर किया, लेंथ मेजर करके ले आया, मैंने कहा भी कितनी है, वो कहता है सर ये है जी 2.1 सेंटीमीटर। मैंने कहा ठीक है। मैंने कहा मुझे ये बता क्या ये 2.1 सेंटीमीटर एग्जैक्ट वैल्यू है? उसने कहा सर वो ना कुछ ये सिस्टम था कि वो जो जिस चीज़ को मैं जिस चीज़ से मैं मेजर कर रहा था ना, वो बंदा ना पॉइंट के बाद एक डेसिमल तक जा रहा है कैलकुलेशन देने के लिए। तो इसके अंदर सर ये तो है कि इसके अंदर सर्टेनिटी है, कोशिश है कि ये काफ़ी हद तक ठीक है, लेकिन ये 100% ठीक वैल्यू नहीं, इसमें uncertainty कुछ हद तक एग्जिस्ट करती है। अब इसको एक और सेंस में भी मैं आपको करके दिखाता हूँ। जैसे कि मैं आपको कहता हूँ ये आपके पास एक क्लॉक है, इस क्लॉक के ऊपर आपने टाइम को मेजर करके देना है। आप कहते हो ठीक है सर। मैंने कहा ऐसे करो, ये आपका जो घर में आपका नॉर्मल क्लॉक जो वॉल क्लॉक लगे होते हैं, इसके ऊपर टाइम मेजर करके दो। हम कहा सर बताएं तो सही कितना टाइम मेजर करना है। मैंने कहा 10 सेकंड मेजर कर दो। उसने कहा सर ये ले जी टाइम अब शुरू हो गया, अब एंड हो गया, ये 10 सेकंड हो गए। मैंने कहा आपको श्योरिटी है कि 10 सेकंड? मैंने कहा सर काफ़ी हद तक श्योरिटी है कि 10 सेकंड हो गए। अच्छा, मैंने कहा मुझे ये बताओ कि इस क्लॉक से, इसी क्लॉक से ही जो आपके पास वॉल क्लॉक है, इससे क्या आप 1 सेकंड मेजर कर सकते हो? उसने कहा सर मेजर तो नहीं हो सकता, कह सकता हूँ कि एक सेकंड से कम वैल्यू आप बता दो, मैं उतनी कोशिश कर सकता हूँ। उसने कहा सर ये देखें जी एक सेकंड, एक सेकंड हो गया, ये आधा सेकंड हो गया। मैंने कहा ये आधा सेकंड कैसे आप कर रहे हो, इसकी कोई कैलकुलेशन है? उन्होंने कहा सर कैलकुलेशन तो नहीं है, बस सिंपल सी है कि इसके अंदर uncertainty है, कि कोई यकीन यकीन से नहीं मैं कह सकता कि ये आधा सेकंड है ये, लेकिन है, बस पता नहीं कितना है, बस है। अब सेम ये जो चीज़ है या ये जो Measurements हैं, इन सारी Measurements के अंदर आप इनको कभी भी हंड्रेड परसेंट कैलकुलेशन नहीं ले सकते। इसको मैं आगे लेके चलता हूँ, एक और एग्जांपल लेता हूँ जो uncertainties को हमने आगे भी डिटेल में पढ़ना है, तो इधर हम इसको मोटा मोटा सा देख लेते हैं। अब हंड्रेड परसेंट कैलकुलेशन की बात करते हैं। मैं आपको, मैंने आपको कहा जाओ यार बाज़ार जाओ और एक किलो चीनी तो लेके आओ। आप गए बाज़ार, बाज़ार जाते हो आप, वो जो दुकान पे उसके पास वो जो होता है बीम बैलेंस तकड़ी बट्टा जो जिसे हम कहते हैं, वो एक हज़ार ग्राम आपको चीनी मेजर करके देता है। मैंने कहा हाँ भी एक हज़ार ग्राम है। उसने कहा जी सर एक हज़ार ग्राम है, बेशक चेक कर लो आप। मैं गया, मैंने इसी एक किलो चीनी को पकड़ा और इसे एक किलो चीनी को ले गया बेकरी पे। आपने देखा होगा बेकरी पे डिजिटल सिस्टम में मेजरिंग। जब मैंने देखा तो वो एक हज़ार ग्राम होनी चाहिए थी, लेकिन बेकरी पे वही चीनी कितनी मिली मुझे, लेट सपोज ग्यारह सौ ग्राम। तो मैंने कहा यार ये तो सौ ग्राम एक्स्ट्रा है। तो कहता सर उसके पास वट्टा ही वो जो तोलने वाला जो वट्टा था वो एक किलो का था, उससे नहीं पता वो ज़्यादा कम हो गया। अब इसी को थोड़ा और एक्सटेंड करते हैं। तो मैंने कहा मैं इसको ऐसे करता हूँ, सुनारे के पास ले जाता हूँ, उसके पास तो बड़ी हाई क्वालिटी की मशीन पड़ी है। तो उसने जब देखा तो उसने कहा सर ये एक हज़ार एक सौ पचास ग्राम है, तो इसके अंदर ये जो डिफरेंस आ रहा है, ये जो वैल्यू ज़्यादा कम हो रही है, ये जो डिफरेंस है ये error है। और वो जो लिमिट आ रही है कि जो उसके ऊपर वैल्यू नहीं बता रही, जो उस वैल्यू में गैर यकीनी पाना है, वो क्या होती है, uncertainty. I think समझ आ गया होगा काफ़ी हद तक। अब हम देखते हैं कि ये error क्यों आता है और uncertainties का मतलब क्या, uncertainties कहाँ से आ जाती हैं इसके अंदर। दुनिया के अंदर कोई भी ऐसी वैल्यू नहीं है जो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट हो। हर कैलकुलेशन, हर वैल्यू में कुछ ना कुछ uncertainty होती है, बेशक वो पॉइंट वन परसेंट हो। जैसे आपके पास जो भी साबुन वगैरह जो नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन परसेंट तो चीज़ें मार देता है, और ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट वो छोड़ देता है, तो सिंपली वो ज़ीरो पॉइंट वन जो है ना वो आपका इधर भी error हो सकता है। हंड्रेड परसेंट कोई भी चीज़ नहीं हम इधर कैलकुलेट कर सकते, ठीक है। अब थोड़ा सा इसे और एक्सटेंड करते हैं और इसे आगे लेके चलते हैं। <clears throat> अब error की वजह क्या हो सकती है, देखिए तो सही error क्यों आता है। एक बंदा उसका एक्सपेरिमेंट काफ़ी अच्छा हो रहा है, दूसरा बंदा उसका नहीं हो रहा, तो उसके पीछे क्या रीजंस है कि एक बंदे का एक्सपेरिमेंट अच्छा हो रहा है और दूसरे का अच्छा नहीं हो रहा। बुक के मुताबिक जो एक चीज़ है ना वो, वो है कि मे बी आपका जो बंदा है उसको करना ही ना आ रहा हो। उस बंदे की, वो बंदा क्या कर रहा है, साथ एक्सपेरिमेंट कर रहा है, साथ सुकून से खाना खा रहा है, या ऐसे कर रहा है साथ एक्सपेरिमेंट कर रहा है, साथ यूट्यूब पे गाने सुन रहा है। तो मे बी उस बंदे की कोताही हो रही हो, नेग्लिजेंस ऑफ पर्सन, बंदे की अपनी कोताही की वजह से, अपनी गलती की वजह से हो रहा हो। दूसरा, दूसरा ये हो सकता है कि आपका जो इंस्ट्रूमेंट है जिससे मेजरमेंट कर रहे हो वो ख़राब है। आप बाज़ार गए, आपने कहा यार एक किलो सेब तोल दो, उसने कहा ठीक है सर, लेकिन उसने उसका जो इंस्ट्रूमेंट है वो किलो करता ही नहीं है पूरा, वो ऑलरेडी दस ग्राम या सौ ग्राम एक्स्ट्रा रखा हुआ है, तो जब वो एक किलो तोलेगा तो जाहिर सी बात है असल में वो नौ सौ ग्राम सेब होगा, एक किलो तो नहीं होगा। मीन्स कि आपका जो अपरेटस है वो कैसा है, फॉल्टी, अपरेटस में नुक्स है। तीसरी चीज़, तीसरी चीज़ ये हो सकती है कि आपके जो, जो मेथड है मेजरमेंट का वो ना सही हो। अब कैसे, अब ऐसे ले लो कि आप जो हमारे पास जो डिजिटल बीम बैलेंस होते हैं जिनसे हम मेजरमेंट्स करते हैं, अब उसके ऊपर आप मिठाई वाली दुकान पे गए, अब उसके ऊपर रेट तो पहले ही सेट है मिठाई का, और आप ले रहे हो उससे केक या कोई और चीज़, जब वो उसे तोल के देगा तो वो रेट मिठाई वाला लगा देगा, तो मेजरमेंट जो मेथड उसने यूज़ करना था वो उसने यूज़ नहीं किया, जो उसने रेट पुट करना था मिठाई वाला वो उसने नहीं पुट किया, इसकी वजह से भी क्या आ जाएगा, एरर। यानी कि इसके अंदर थर्ड पॉइंट हमारे पास आ जाएगा <clears throat> मेथड, इनअप्रोप्रिएट मेथड या रॉन्ग मेथड या कोई भी मेथड की वजह से जो डिफरेंस आएगा उसकी वजह से भी हमारे पास क्या आ सकता है, एरर आ सकता है। ये तो हो गया जी एरर। अब आ जाते हैं uncertainties. uncertainties की वजह क्या हो सकती है, क्या वजूहात हो सकती हैं, ये देखते हैं। अब हम देखते हैं uncertainties, इसकी क्या वजूहात हो सकती हैं। बुक भी इसको तीन बताती है, पॉइंट्स नहीं बताती, वैसे बुक बता देती है। सबसे पहली चीज़ तो लिमिट बता देती है। अब जो चीज़ आपने वो एक किलो वाले वट्टे से तोलनी है, वो एक किलो चीनी, तो वो वट्टा एक किलो से नीचे तोल ही नहीं सकता, तो वो मे बी एक किलो से ज़्यादा तोल दे। जैसे कि आप बाज़ार गए, आपने कहा यार एक किलो मटर दे दो, भिंडी दे दो, आलू प्याज कुछ भी दे दो, वो देता है, वो थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है, तो वो कहता है चलो कोई नहीं आप एक किलो के पैसे दे दो, उसका जो दूसरी साइड वाला वज़न है हमारी सब्ज़ी वाली साइड वाला वो ज़्यादा हो जाता है, वो पैसे हमसे एक किलो के ले लेता है। लेकिन यार अगर थोड़ा सा ज़्यादा आ गया तो हमने तो पैसे उसको उतने ही दिए। लेकिन अगर आप यही चीज़ किसी सुनारे के साथ जाके करो कि थोड़ा सा सोना ज़्यादा आ जाए तो कि नहीं है मैं तो आपको एक तोले के पैसे दूंगा, थोड़े से की खैर होती, क्या वो आपको देगा? कभी भी नहीं देगा। कहेगा भाई साहब वो रेट देखो, आप डिफरेंस इतनी का डालोगे अच्छा खासा रेट का फ़र्क पड़ जाएगा। वो नहीं देगा। उसकी जो मेजरमेंट वाली डिवाइस है वो बड़ी प्रीसाइज है, बहुत अच्छी कैलकुलेशन करके दे रही है उसे, वो नहीं देगा आपको, वो एग्जैक्ट उतनी वैल्यू मेजर करके देगा। इसका मतलब है कि ये जो uncertainties हैं ये एरर लाने का बाइस बनती हैं। लेकिन uncertainties खुद क्यों आती हैं, इसके पीछे रीजंस है लिमिटेशन ऑफ द इंस्ट्रूमेंट।
आपका जो इंस्ट्रूमेंट है उसकी लिमिट पूरी होगी। जैसे कि मैंने आपको एक सेकंड क्लॉक की एग्जांपल दी कि एक सेकंड से नीचे आप टाइम में ये नहीं कर सकते, लेकिन एक बच्चा है वो कहता है सर मेरे पास स्टॉप वॉच है, मैं लेके आऊँगा आपको मेजर करके दूंगा, और काफ़ी हद तक वो सही मेजर करके देगा। uncertainty होगी लेकिन काफ़ी कम होगी। एक तो आ गई है। दूसरी चीज़, दूसरी चीज़ ये हो सकती है कि आपका ऑब्जेक्ट नेचुरल वेरिएशंस की तरफ जा रहा है। उस ये क्या होता है ये बताएं ज़रा। नेचुरल वेरिएशन मैं इधर लिख दूँ पॉइंट पर बताता हूँ। मैंने कहा ये क्या चीज़ होती है नेचुरल वेरिएशन? उसने कहा सर ये नेचुरल वेरिएशन होती है कुदरत की तरफ से ऊपर नीचे हो जाना चीज़ का। मैंने कहा कैसे? सर जी हमने ना एक कोई भी लेंथ को मेजर किया, फुल रात के वक्त, फुल जब ठंडी का मौसम था, मौसम बिल्कुल मतलब ठंडा था, तो हमने लेंथ को मेजर किया, तो वो लेंथ हमने मेजर करके रख दी, वो लेंथ हुई जी एक मीटर। कहा सर लेंथ एक मीटर आप कैलकुलेशन में डाल लो। फिर हमें नींद आ गई, हम सो गए, काम चोर जो है। हमने कहा चलो अगले दिन करेंगे, बाकी नेक्स्ट डे करूँगा, नेक्स्ट डे करूँगा। तो अगले दिन उठे, अगले दिन फुल दोपहर थी, मौसम थोड़ा गर्म था, वो जो जहाँ पे हम एक्सपेरिमेंट कर रहे थे ना, वो बाई चांस वो हमारा जो लेंथ में ये रॉड था ना, वो धूप में रह गया। आपने वैल्यू को पुट किया, कैलकुलेट किया, आंसर गलत, एरर अच्छा खासा। आपने कहा सर ये क्या रोला पड़ा कि क्या हुआ? तो कहा सर आपका ना ऑब्जेक्ट नेचुरल वेरिएशन की तरफ गया। क्या गर्मी या गर्मी या हॉट temperature में, हाई temperature पर चीज़ें फैलती हैं, तो असल में क्या हुआ था कि वो लेंथ अपनी ओरिजिनल मिकदार से गर्मी की वजह से क्या हुई, बढ़ गई। तो इसकी वजह से भी हमारे पास uncertainty आई और जिसने क्या ला दिया, error ला दिया। समझ आ गया? तीसरे पे चलते हैं, तीसरे पे या सेंसेस। तीसरा इनपरफेक्शन ऑफ पर्सन। आपका जो बंदा है वो खुद ही इनपरफेक्ट है, जो कर ही नहीं सकता, आपकी एक्सपेरिमेंट को कर ही नहीं सकता, वो बंदे में थोड़ा सा नुक्स है, एक्सपेरिमेंट जो कर रहा है। क्या नुक्स हो सकता है? ये तो मेथड है ना, मेथड के अलावा इधर इनपरफेक्शन ऑफ अ पर्सन, उसकी सेंसेस सही काम नहीं करती। Let's suppose हम एक एक्सपेरिमेंट करते हैं, अब आपको पता होगा कि ह्यूमन ईयर की जो फ्रिक्वेंसी है वो बीस से लेकर बीस हज़ार तक है। अब let's suppose हम कोई ऐसा सेंसिटिव एक्सपेरिमेंट करते हैं जो आपके पास छः फोर्टी फिफ्टी के हर्ट्ज़ पर साउंड को डील कर रहा है, लेकिन वो जो बंदा है उसने फोर्टी थर्टी पर उसको कैलकुलेट करना था कि भाई ये बीट्स शुरू हो गए या साउंड आना शुरू हो गया, लेकिन उस बंदे के कान में थोड़ा सा नुक्स है या उसका कान थोड़ा परफेक्टली काम नहीं कर रहा, जिसकी वजह से वो बीस से सौ से कम सुन नहीं सकता, तो उसकी वजह से भी उसे तो सौ पर जाने के बाद पता लगा अभी साउंड आया, तो वहाँ पे भी uncertainty आ जाएगी और जिसकी वजह से क्या आ जाएगा, error आ जाएगा। तो ये uncertainties की कुछ types है। अब error को जब हमने देखा तो कई बार तो हमारी एक्सपेरिमेंट ऐसा हुआ कि हर बार सेम error आ रहा है, जो भी मैं कैलकुलेशन करता हूँ error सेम आता है। एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, आपके भाई साहब बाज़ार बाज़ार में आपके पास वो एक मशीन थी, वो मशीन पे ऑलरेडी बगैर किसी वज़न के आप उसको मतलब मैं आपके जो मैस को कैलकुलेट करती थी, बगैर किसी मैस के ऊपर ना उसके ऊपर रीडिंग ऑलरेडी एक किलो आ रही है। आपने उसके ऊपर रखा जी आटे का थैला, वो था तकरीबन चालीस किलो का या इकतालीस किलो रीडिंग आ गई। तो आप बताओ कि उसका कितना असल में वज़न था। तो उसका असल में वज़न कितना था? इकतालीस किलो रीडिंग आई, एक किलो पहले आ रहा था बगैर किसी वज़न को रखे हुए, तो चालीस किलो उसका वज़न हुआ। अब सेम यही चीज़ आप देखो तो हम अगर किसी और चीज़ का वज़न ऐसे कैलकुलेट करें, उसका अगर लेट्स सपोज पचास आ रहा है तो पचास में से आप एक उड़ा दो तो कितना बचेगा, फोर्टी नाइन। तो हर बार एरर की वैल्यू वन का डिफरेंस आ रहा था। तो वो एक किस्म का एरर था। और एक किस्म का एरर ये था कि एक बार एक एक्सपेरिमेंट किया गया, उस एक्सपेरिमेंट में पहले एरर का कुछ और फ़र्क आ रहा है, बाद में कुछ और आ रहा है, बाद में कुछ और आ रहा है। अब एरर के अंदर जो फ़र्क है वो क्या चीज़ है? एरर की जो गलती है, ये एरर क्या गलती है, ये दो वैल्यूज़ का डिफरेंस है। एक हमारे पास होती है ट्रू वैल्यू और दूसरी होती है measured वैल्यू। अब ट्रू वैल्यू क्या चीज़ है? ट्रू वैल्यू वो चीज़ है जो असल में किसी भी चीज़ की वैल्यू है, और measured वैल्यू क्या है जो हमने कैलकुलेट की है। ट्रू वैल्यू के अंदर क्या आ जाएगा, जो जैसे कि जी है, जी की अगर हम ट्रू वैल्यू की बात करें तो जी की true value 9.8 metre per second square है, जो कि काफ़ी लोगों ने कैलकुलेट की और इस पर इत्तेफाक कर लिया गया कि हाँ जी ये वैल्यू ठीक है। Measured वैल्यू क्या है? लेट्स सपोज आपने कोई एक्सपेरिमेंट किया पेंडुलम वाला, ये वाला पेंडुलम वाला आपने एक्सपेरिमेंट देखा होगा और उसके अंदर वैल्यू ये आ गई, तो ये जो डिफरेंस आएगा इन दोनों में जो कि 0.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का बन रहा है, this difference we called error. तो इस डिफरेंस का नाम क्या होगा? एरर। ये गलती है, कितनी गलती है, ये क्या कहलाएगा? एरर। दूसरा एक्सपेरिमेंट ये हुआ कि हम एक कैलकुलेशन कर रहे हैं, हर बार एरर डिफरेंट आ रहा है, वैल्यूज में हर बार फर्क आ रहा है, तो वो जो गलती होगी वो एक अलग किस्म का एरर होगा। तो एरर को हमने दो टाइप्स दे दी इधर। एक टाइप का नाम हमने रखा भाई साहब रैंडम एरर, और दूसरी टाइप का नाम रखा सिस्टमैटिक एरर। अब हम ये दो टाइप्स इधर पढ़ते हैं। लो जी, लो जी, अब हमारे पास इधर मैं लिख देता हूँ जी रैंडम एरर और सिस्टमैटिक एरर। इसके सबसे पहले हम इधर लिख लेते हैं जी डेफिनेशन।
कॉजेज और रिडक्शन, कि हम इसे कम कैसे कर सकते हैं। रैंडम error क्या है कि अगर आप कोई भी कैलकुलेशन करें, if you do any calculation, और उस कैलकुलेशन में हर बार error की वैल्यू, measured value जो है आपकी जो आ रही है वो हर बार डिफरेंट वैल्यू आ रही है, यानी कि different values of error occurs, हर बार error डिफरेंट आ रहा है, तो ये हमारे पास कौन सा आ जाएगा, रैंडम error, ठीक है। और हर बार अगर same value of error occur, तो ये हमारे पास कौन सा आ जाएगा, सिस्टमेटिक error. अब रैंडम error के अंदर क्या आ जाएगा कि वैल्यू हर बार फ़र्क में आएगी, ये किसी भी वजह से हो सकता है, इसका हमें पता नहीं है। क्या नहीं पता, जैसे कि आपने जो अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले एग्जांपल दी, ये कुदरत की वजह से भी हो सकता है, ये हमारी वजह से भी हो सकता है, लेकिन ये हमें पता नहीं लगता कि ये क्यों हो रहा है, तो इसकी कोई भी रीज़न नहीं है। तो इसलिए इसकी रीज़न में क्या कह दूंगा मैं, बुक के मुताबिक भाई अननाउन रीजंस या कॉजेस, ठीक है। सिस्टमेटिक error क्या है? सिस्टमेटिक error है कि ये मोस्टली ये हो सकता है कि यहाँ तो आप तरीका नहीं सही यूज़ कर रहे, हर बार अगर आप तरीका डिफरेंट कर रहे हो तो अगर आप एक ही तरीके को बार बार कर रहे हो तो मे बी उस तरीके से error इतना बनता हो, आप तरीके को सही कर लो, मेथड को सही कर लो। दूसरा, मे बी जो आपका बंदा है उसके अंदर इनपरफेक्शन है, उसकी कैलकुलेशन में हर बार गलती आ रही है, तो आप बंदा चेंज करके देख लो। तीसरा क्या है? तीसरा ये है कि मे बी आपका जो इंस्ट्रूमेंट है वो इंस्ट्रूमेंट ठीक कर लो, यानी कि आप इसके अंदर इंस्ट्रूमेंट कह सकते हो, इंस्ट्रूमेंट करेक्शन, पर्सन करेक्शन, बंदा आप ठीक कर लो, कोई और ले आओ जो बंदा एक्सपीरियंस हो, जिसको सब कुछ पता हो कि कैसे करना है एक्सपेरिमेंट। या हमारे पास थर्ड पे आ जाता है कि जो मेथड है वो मेथड ठीक कर लो, हर बार इस मेथड से या शायद यही error बनता हो तो इसलिए error आ रहा है, तो मेथड ठीक कर लें, शायद error हमारा कम हो जाए, तो मेथड भी हम कह सकते हैं इसमें, ठीक है। और इंस्ट्रूमेंट के अंदर आपने ये जेड सी पढ़ा होगा, इसको बोलते हैं ज़ीरो error, ठीक है। तो ज़ीरो error जो है, ये ज़ीरो error आता है तो इसको हम एक मेथड से सही कर सकते हैं जिसे बोलते हैं ज़ीरो करेक्शन। तो ज़ीरो करेक्शन क्या होता है कि अगर आपके पास कोई स्केल है, ये देखें जी, ये स्केल है जी, ये हमें पता है कि ये ज़ीरो से शुरू होता है और ज़ीरो से वन तक के दरमियान में, इसके दरमियान में कितने पॉइंट्स होते हैं, टेन। लेकिन हमारा जो स्केल है वो गलती से हमने बाज़ार से जो स्केल ख़रीदा है वो बेचारा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ पर जाके वन की वैल्यू दे रहा है और उसके अंदर ज़ीरो यहाँ पर है, दरमियान में कितने पॉइंट्स हैं इसके, आठ। तो ये जो आठ पॉइंट है ये हमारे इंस्ट्रूमेंट की करेक्शन होने वाली है, इंस्ट्रूमेंट ख़राब है या गलत इसके ऊपर कैलिब्रेशन हुई है, तो हम इसे ठीक कर सकते हैं। तो इसकी रिडक्शन कैसे करते हैं, by taking एवरेज। एवरेज कैसे लेते हैं कि भैया आप इसके ऊपर मल्टीपल टाइम इसी एक्सपेरिमेंट को रिपीट करोगे, रिपीट करने के बाद उन सारे एक्सपेरिमेंट के अंदर से जो वैल्यूज़ है उसको मीन वैल्यू निकालोगे। मीन वैल्यू कैसे निकालेंगे? इन सब अगर आपने 10 बार एक्सपेरिमेंट किया तो 10 बार वैल्यूज़ लेंगे, उन्हें जमा करेंगे, 10 पे डिवाइड करेंगे, जो वैल्यू आएगी वो आपके पास आएगी मीन वैल्यू। अब उस मीन वैल्यू से आप पहले एक्सपेरिमेंट की वैल्यू को माइनस करेंगे, दूसरे की, तीसरे की, चौथे की, 10 की 10 वैल्यूज़ को माइनस करेंगे, जो जवाब आएगा वो आपका errors आ रहे होंगे, रैंडम errors के कितने कितने एवरेज से error ऊपर या नीचे आ रहे हैं। ये स्टैट आ जाती है थोड़ी सी। फिर हम उन क्या करेंगे, उन सारे errors को जमा करेंगे और 10 पे डिवाइड करेंगे, तो जो जवाब आएगा वो हमारा होगा मीन error. और इसके ऊपर क्या कर सकते हैं, इसको हम सही कर सकते हैं। इसके ऊपर क्या कर सकते हैं, by using correction factors. Correction factor लगा लें। इंस्ट्रूमेंट के अंदर ज़ीरो error है तो हमें पता है ये 8 है, तो हम इसकी कैलिब्रेशन को ठीक कर लेंगे। हम कहेंगे कि भाई ये रीडिंग ही कहाँ से शुरू हो रही है, ज़ीरो से नहीं, हम कहेंगे ये रीडिंग शुरू हो रही है अब 0.2 से। कैसे कि किसी और इसी जैसे स्केल को इसके साथ कंपेयर करके। दूसरा परफेक्शन, पर्सन करेक्शन, हम बंदा ठीक ले आएंगे, हमें पता है कि यार ये बंदे को एक्सपेरिमेंट नहीं करना आता, मेथड नहीं ठीक है, तो बंदा ठीक कर लो। और फिर तीसरा मेथड है, हम मेथड चेंज करके देख लेंगे कि हमारा मे बी जो हर बार सेम error आ रहा है वो शायद मेथड की वजह से आ रहा है, मेथड ठीक कर लें तो error भी ठीक हो जाएगा। तो ये था आपका आज का टॉपिक। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में।